जिन्दगी वो इसाब है जिसे पिछे चाकर सही नहीं किया जाज़कता इसलिए आज मेह सुधार करें और पुराने बातों को अनुभव की दरब इस्तमाल करें बीच बिना अवाज के बढ़ता है लेकिन एक पेट पारिसोर के सथ गिरता है विनास सोर करता है लेकिन बढ़ने वाला मौन रहता है ये मौन की सकती है अगर आपने दरद में भी मुश्कोराना सीख लिया तो समझेए आपने जिन्दगी जिना सीख लिया गलत तरीकों से सफल होने से कई गुना बाहितर है सई तरीके अपना कर असफल हो जाना जिन्दगी का हर एक छोटा हिस्सा ही हमारे जिन्दगी के सफलता का बड़ा हिस्सा होता है कमजोर वित्ती तब रूप जाते हैं जब वो थब जाते हैं और आगे नहीं चल पाते लेकिन एक विजयता तभी रुकता है जब वो विजय हो जाता है आपकी जिन्दगी बहुती अलमोल और सुन्दर है इसे फाल्तू और बेकार बातों में नहीं गवाईए प्रेम एक ऐसे चीछ है जो हारे हुए व्यक्ति को भी चिता देती है लेकिन ग्रेना एक पूरी तरह से सफल हुए व्यक्ति को भी नीचे गिरा देती है जब आपको लोग पुछे की आप क्या काम करते हैं तो वो लोग बास्तों में आपको इतनी इज़त देनी है इसका अंदाजा लगाते है आपकी जिन्दगी का हर एक दिन अच्छा हो ये कोई जरूर नहीं है लेकिन हर दिन हमेशा से बाइतर हो ये जरूरी है कोई भी काम हमें करने से बहले मुश्किले लगता है सफल व्यक्ति अपने लिज़ हुए फैसले से दुनिया बदलने की ताकत रखते है और सफल व्यक्ति दुनिया के डर से अपने ही फैसले बदल देते है जले ये आपको अपने आप पर विश्वा से तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको सफल होने से नहीं रोक सकती बनना है तो पानी के तरह बनो जो अपना रास्ता खोल बनाता है बाके पत्तर तो लुगों का रास्ता रोकते ही है हमेशा दूसरों के सपलता अपर ध्यान देने से बहतर है अपनी सपलता अपर ध्यान दे कर उनसे उभी बहतर बन जाना विव्यक्ति को अपने जheyवन में पड़्चाई और आईने की जिसे दोस्त बनने चाहिए क्योंकि परचाई कभी साथ नहीं छोड़ती और आईना कभी जोट नहीं बोलता हमारे जिवन में रोध और आन्थी एक समान है क्योंकि इनके जाने के बाद ही हमें अपने दुख्सान का पता चलता है अपने समय और अपने सब्दों के प्रयोग में कभी लापरवाई नहीं बरते क्योंकि ये नहीं तो वापस आते ही और ना ही वापस मौका देते है